Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपने चैनल HP EXAM CORNER में आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपके एग्ज़ाम्स की प्रेपरेशंस भी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, पिछली जो वीडियोस थी उसमें हमने 100 एम सी क्यूज़ डिस्कस किए थे, तो उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए मैं और आज 50 टू 60 एम सी क्यूज़ आपके सामने लेकर आई हूँ। तो फ्रेंड्स, ये एम सी क्यूज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पिछले एग्ज़ाम्स में पूछे जा चुके क्वेश्चंस हैं। तो ये आपके आने वाले एग्ज़ाम्स, चाहे वो अभी 3 तारीख को होने वाला पुलिस का एग्ज़ाम हो या फिर जे ओ I T exam हो या फिर आपका सेक्रेटरीट का एग्ज़ाम हो या स्टेनोटाइपिस्ट का कोई भी एग्ज़ाम हो, तो सभी के लिए ये क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो बहुत ही ध्यान से आप इसे सुने और समझने की कोशिश कीजिए। तो चलिए friends, without wasting any time हम आज की सीरीज़ जो है शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट क्वेश्चन है, कालका शिमला रेल मार्ग में सबसे लंबी सुरंग निम्न में से कौन सी है? तो फ्रेंड्स, फर्स्ट ऑप्शन है आपका समरहिल, सेकंड है बड़ोग, थर्ड है धामी और फोर्थ ऑप्शन है तारा देवी। तो फ्रेंड्स, जो कालका शिमला रेल मार्ग है इसकी सबसे जो लंबी सुरंग है वो कौन सी है? तो जल्दी से आप मुझे इसका जवाब बताइए। तो फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर है वो क्या है? बड़ोग। और इसकी जो कुल लंबाई है वो कितनी है? 1143 मीटर्स है। ठीक है, नेक्स्ट है, ऊना तथा हमीरपुर जिला हिमालय की किन पहाड़ियों में स्थित है? फ्रेंड्स, ऊना और हमीरपुर जो डिस्ट्रिक्ट है वो हिमालय की कौन सी पहाड़ियों में स्थित है? तो शिवालिक पहाड़ियों, धौलाधार, पीर पंजाल या जास्कर। तो जल्दी से मुझे इसका जवाब बताइए। तो इसका जो राइट आंसर है वो है शिवालिक पहाड़ियों में स्थित है ऊना, आपका ऊना तथा हमीरपुर जिले के हिमालय की पहाड़ियाँ। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश के अस्तित्व में आने के समय कुल कितने जिले थे? ऑप्शन है 3, 5, 4 या 6। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी राइट आंसर है, 4 जिले थे। कौन कौन से थे वो 4 जिले? मंडी, महासू, चंबा या सिरमौर। तो ये 4 जिले थे जब हिमाचल प्रदेश अस्तित्व में आया था। तो स्टार्टिंग में 4 जिले थे, ये मैं ऑलरेडी आपको करवा चुकी हूँ जब हमने हिमाचल प्रदेश का गठन किया था। तो अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखी है तो आप HP GK में जाकर जो डिस्ट्रिक्ट वाइज मैंने HP GK करवाई है उसमें देख सकते हैं। उसमें मैंने हिमाचल प्रदेश का जो गठन का टॉपिक करवाया है उसमें ये करवा चुकी हूँ मैं। ठीक है, तो चलिए फोर्थ क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भुंडा त्यौहार किससे संबंधित है? तो अगर हम, हम बात करें भुंडा त्यौहार तो ऑप्शन है शिवजी, विष्णु, दुर्गा या परशुराम। तो फ्रेंड्स, जो भुंडा त्यौहार है वो किससे संबंधित है? परशुराम से रिलेटेड। तो ऑप्शन फोर्थ आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, कांगड़ा चित्र शैली का मुख्य विषय था। तो फ्रेंड्स, जो कांगड़ा चित्र शैली है तो उसका जो मेन टॉपिक है वो क्या था? फर्स्ट है युद्ध, सेकंड है राज दरबार, थर्ड है श्री कृष्ण एवं राधा, या फिर प्राकृतिक सौंदर्य, फोर्थ ऑप्शन। तो क्या होगा इसका सही जवाब, जल्दी से मुझे बताइए। क्वेश्चन फिफ्थ का जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो क्या है? श्री कृष्ण एवं राधा की चित्र शैलियाँ हैं कांगड़ा में, ठीक है। कांगड़ा जो चित्रशैली है वो फेमस क्यों है? राधा कृष्ण की चित्रकला के लिए। तो नेक्स्ट है धामी गोलीकांड की घटना कब हुई? तो फ्रेंड्स धामी गोलीकांड है वो कब हुआ था? तो ऑप्शंस हैं 16 जुलाई 1942, सेकंड है 16 जुलाई 1945, थर्ड है 16 जुलाई 1939 और लास्ट ऑप्शन है 16 जुलाई 1937। तो फ्रेंड्स धामी गोलीकांड कब हुआ था? 16 जुलाई 1939 को हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बैजनाथ का प्राचीन नाम क्या था? तो फ्रेंड्स बैजनाथ का प्राचीन नाम क्या है? ऑप्शन है त्रिगर्त, किरग्राम, बनेड़ या शोणितपुर। तो जल्दी से मुझे बताइए कि बैजनाथ का जो प्राचीन नाम है वो क्या था? तो फ्रेंड्स राइट ऑप्शन क्या होगा? किरग्राम। ऑप्शन सेकंड जो है आपका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश विधानसभा के सदस्यों की संख्या कितनी है? तो फ्रेंड्स जो हिमाचल प्रदेश की विधानसभा है उसमें कुल कितने सदस्य हैं? तो ऑप्शन है 63, 68, 41 और 70। तो इसका सही जवाब क्या है जल्दी से मुझे बताइए। 68 होगा फ्रेंड्स इसका राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट है कुंजुम दर्रा कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स कुंजुम दर्रा कहाँ स्थित है? ऑप्शन है किन्नौर, शिमला, चंबा, लाहौल स्पीति। ये भी मैं आपको ऑलरेडी करवा चुकी हूँ मिक्स्ड जीके में, तो अगर आपने वो भी अभी तक नहीं देखे हैं तो मिक्स्ड जीके की जो मैंने प्लेलिस्ट बनाई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने मेंशन किए हैं प्लेलिस्ट के लिंक, तो डायरेक्टली आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर जाकर भी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो। तो जल्दी से बताओ कि कुंजुम दर्रा कहाँ है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? कुंजुम दर्रा है लाहौल स्पीति में। नेक्स्ट आते हैं ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क कहाँ है? तो ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क कहाँ है? ऑप्शन है कुल्लू, शिमला, लाहौल स्पीति या किन्नौर। तो जो ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है कहाँ है? कुल्लू में है। ये भी मैंने आपको करवाया हुआ है ऑलरेडी। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि थॉरली जो एक टॉपिक को पढ़ने का कितना फ़ायदा होता है, इससे क्या होता है ईजिली एमसीक्यूज हम कर पाते हैं। नेक्स्ट है यशवंत सिंह परमार के बाद हिमाचल के मुख्यमंत्री कौन बने थे? तो ऑप्शन है वीरभद्र सिंह, शांता कुमार, जयवंत राम या ठाकुर रामलाल। तो फ्रेंड्स जल्दी से बताइए कि यशवंत सिंह परमार जो है हिमाचल प्रदेश के पहले सीएम बने थे, तो उसके बाद कौन सीएम बने थे? तो जल्दी से मुझे बताइए इसका सही जवाब क्या होगा।
तो इसका सही जवाब क्या है? ठाकुर रामलाल। 1977 में जो है ठाकुर रामलाल यशवंत सिंह परमार के बाद सीएम बने थे। अब नेक्स्ट है, चंबा में मिंजर मेले में किस देवता की पूजा होती है? तो फ्रेंड चंबा का जो मिंजर मेला है उसमें किसकी पूजा होती है? ऑप्शन है वरुण देवता, सेकंड है शिवाजी, थर्ड है ब्रह्मा, फोर्थ है दुर्गा। तो फ्रेंड चंबा का जो मिंजर मेला है उसमें किसकी? वरुण देवता की पूजा होती है, ऑप्शन क फर्स्ट इज राइट. नेक्स्ट है, डूंगरी मेला किस देवी को समर्पित है? तो ऑप्शन है शिकारी देवी, सेकंड है हिडिंबा, थर्ड है कामाख्या देवी या फोर्थ है शक्ति देवी। तो फ्रेंड्स डोंगरी देवी जो मेला है वो हिडिंबा देवी मंदिर को समर्पित है। नेक्स्ट बात करेंगे, शिमला स्थित Indian Institute of Advance Study जो पहले वाइसरीगल लॉज था का शुभारंभ डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन द्वारा कब हुआ था? तो फ्रेंड्स जैसा कि हमें पता है कि जो इंस्टीट्यूट ऑफ एडवांस स्टडी है उससे पहले क्या कहा जाता था, वो राष्ट्रपति भवन के नाम से जाना जाता है। लेकिन जो सर्वपल्ली राधाकृष्णन है उससे उन्होंने क्या है इसका नाम चेंज कर दिया था और इसका नाम क्या किया, इंस्टीट्यूट ऑफ एडवांस स्टडी किया। तो ये कब हुआ? तो ऑप्शन है 1965, 1970, 1955 या 1960। तो जल्दी से मुझे बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो राइट आंसर क्या है? 1965, option A is right answer. Next है, बाबा कांशी राम को किस व्यक्ति ने पहाड़ी गांधी की संज्ञा दी थी? तो फ्रेंड्स पहाड़ी गांधी की संज्ञा ये तो मैंने आपको बताया था कि बाबा कांशी राम को क्या कहते हैं, पहाड़ी गांधी कहते हैं, लेकिन किसने उन्हें ये संज्ञा दी थी? देखो फ्रेंड्स अब आप देख रहे हैं कि जो क्वेश्चंस हमारे उस टाइम रह गए थे तो एमसीक्यूज में वो कवर हो गए हैं, ठीक है। तो ऑप्शन है महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरोजनी नायडू या सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो जल्दी से मुझे बताइए अगर आपको पता है। तो फ्रेंड्स किसने दी थी? पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने बाबा कांशी राम को पहाड़ी गांधी की उपाधि दी थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2011 की, की जनसंख्या के अनुसार हिमाचल प्रदेश में अनुसूचित जातियों की जनसंख्या कितने प्रतिशत है? तो ऑप्शन है 28.7, सेकंड है 20.7, थर्ड है 24.7, फोर्थ है 25.2%। तो ऑप्शन जो फोर्थ है 25.2% आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, प्रदेश के किस जिले में अदरक का सबसे अधिक उत्पादन होता है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन है सिरमौर, सेकंड है शिमला, थर्ड है सोलन, फोर्थ है चंबा। तो फ्रेंड्स सिरमौर जो है सबसे राइट आंसर है इस क्वेश्चन का, ठीक है। नेक्स्ट है, विश्व धरोहर में सम्मिलित 96.5 किलोमीटर कालका शिमला रेल लाइन को व्यापार व्यवहारिक रूप ना 1900 या 1903 ईस्वी के बीच दिया गया। ठीक है, इस रेलवे लाइन का विचार दिल्ली गजट में पहली बार कब प्रकाशित हुआ? तो फ्रेंड्स, दिल्ली गजट में कब प्रकाशित हुआ कि जो कालका शिमला रेल लाइन है इसे विश्व धरोहर में शामिल किया जाने वाला है। ठीक है, तो ऑप्शंस है 1869 में, 1847, 1847 में, 1879 या फिर 1890। तो जल्दी से मुझे बताइए कि विश्व धरोहर में कब शामिल किए जाने की के लिए इसे प्रकाशित किया गया था दिल्ली गजट में। तो ऑप्शन जो है इसका सेकंड 1847 राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे हिमाचल प्रदेश में चीफ कमिश्नर के स्थान पर लेफ्टिनेंट गवर्नर की नियुक्ति किस वर्ष की गई? तो 1950 में, 1948 में, 1956 या 1952। तो जल्दी से मुझे बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर है 1952। नेक्स्ट बात करेंगे त्रिगर्त कांगड़ा के किस शासक ने महाभारत में युद्ध में कौरवों का साथ दिया था? तो फ्रेंड्स, कांगड़ा का कौन सा शासक था वो जिसने कौरवों का साथ दिया था महाभारत में? तो ऑप्शन है हरिचंद, दूसरा है घमंड चंद, थर्ड है जगदीश चंद, फोर्थ है सुशर्मा चंद। तो जो कांगड़ा में किसने साथ दिया था जल्दी से मुझे बताइए। तो किसने दिया था? सुशर्मा चंद ने दिया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि विश्व धरोहर 96.54 किलोमीटर लंबी कालका शिमला रेल लाइन पर कितनी सुरंगें हैं? तो फ्रेंड्स ऑप्शन है 102, 106, 98 या 109। तो जो फ्रेंड्स कालका शिमला रेल लाइन है इस पर कितनी सुरंगें हैं जल्दी से मुझे बताइए। तो फ्रेंड्स कितनी है? 102 है। पहले 103 हुआ करती थी, लेकिन जो एक सुरंग है वो बंद होने के कारण अब टोटल कितनी रह गई है? 102 रह गई है। नेक्स्ट बात करेंगे हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर भेड़ प्रजनन केंद्र खोला गया है? तो फ्रेंड्स भेड़ प्रजनन केंद्र कहाँ कहाँ पर है? तो ऑप्शन है ज्योरी शिमला में है, नगवाई मंडी में है, ताल हमीरपुर में है, या ऑप्शन फोर्थ है कि उपरोक्त सभी, मतलब सभी जगहों जो भी दी गई है सभी पर है। तो राइट आंसर क्या है? सभी पर है। और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये। देखो इसमें तीनों चीज़ें पता चल गई कि मंडी में भी है, शिमला में भी है, हमीरपुर में भी है भेड़ प्रजनन यानी कि शिप ब्रीडिंग फार्म। नेक्स्ट बात करते हैं हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर एशिया का सबसे बड़ा मत्स्य प्रजनन केंद्र स्थित है? तो ऑप्शन है देवली बिलासपुर, सेकंड है जगत खाना, थर्ड है कटराई कुल्लू या फिर भटियात चंबा। तो जल्दी से मुझे बताइए कि मत्स्य फिश जो है, फिश प्रजनन केंद्र, फिश ब्रीडिंग फार्म कहाँ पर है हिमाचल प्रदेश का? तो थर्ड जो ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है इसका राइट आंसर क्या है? देवली बिलासपुर। ये भी मैंने आपको करवाया हुआ है। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश का सबसे छोटा वन्य जीव विहार कौन सा है?
तो ऑप्शन है शिकारी देवी, सेकंड है रेणुका, थर्ड है शिल्ली सोलन में और फोर्थ है सिंबलवाड़ा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर क्या है? शिल्ली सोलन में है और कितना ये सिर्फ दो किलोमीटर का है जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा वन्य जीव विहार कौन सा है? तो सबसे बड़ा कौन सा है? ऑप्शन है कुगती चंबा में, किब्बर लाहौल स्पीति में, थर्ड है मनाली या फिर फोर्थ है खुखन। तो राइट आंसर क्या होगा? किब्बर में। हमें पता है, हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि किब्बर लाहौल स्पीति में हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार है। नेक्स्ट बात करेंगे कि हिमाचल प्रदेश के पिन घाटी राष्ट्रीय पार्क को राष्ट्रीय पार्क की मान्यता कब मिली? तो फ्रेंड्स पिन घाटी जो राष्ट्रीय पार्क है इसे राष्ट्रीय नेशनल पार्क की मान्यता कब मिली? तो ऑप्शन 1985, 1987, 1989 या 1991। तो ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर जल्दी से मुझे बताइए क्या होगा। तो इसका राइट आंसर है 1987 में मिली, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे प्रदेश में मंडी जिले में गुम्बा और दरंग नमक की खानों का किसका नियंत्रण है? तो फ्रेंड्स मंडी में जो है गुम्मा और दरंग में जो है नमक की खानें हैं, ठीक है। इसको कौन नियंत्रण करता है, ठीक है, कौन कंट्रोल करता है? तो ऑप्शन है निजी क्षेत्र, सेकंड है केंद्र सरकार का, फोर्थ है राज्य सरकार का और फोर्थ ऑप्शन है विदेशी कंपनी का। तो फ्रेंड्स इस पे केंद्र सरकार यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट का कंट्रोल है, ठीक है। नेक्स्ट है गिरिराज हिंदी साप्ताहिक का प्रकाशन स्थान हिमाचल प्रदेश में कहाँ है? तो फ्रेंड्स गिरिराज जो पत्रिका है हिंदी साप्ताहिक, ठीक है, साप्ताहिक उसमें आती है ये, तो इसका जो प्रकाशन संस्थान है कहाँ पर मतलब पब्लिश की जाती है ये? तो ऑप्शन है सोलन, बिलासपुर, शिमला या रामपुर। तो कहाँ पर होता है गिरिराज पत्रिका का? तो ये कहाँ होता है? शिमला में होता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे लाहौल स्पीति में कुंठ उत्पादन कब शुरू हुआ? तो कुंठ की खेती होती है लाहौल स्पीति, मैंने आपको बताया था, और कहाँ बेचते हैं इसको? कलकत्ता में बेचते हैं। तो ऑप्शन है 1860 में शुरू हुआ था, 1900 ईस्वी में, 1925 में या फिर 1940 में। तो कब शुरू हुआ ये? 1925 में जो है कुंठ का, कुंठ को उगाना शुरू किया था लाहौल स्पीति में। नेक्स्ट है मंडी जिले में पाई जाने वाली सन सेंटा रोजा या फिर मैरिकोजा किसमें, किस फल से संबंधित है? तो फ्रेंड्स सेंटा रोजा और मैरिकोजा ये दोनों ही किसकी किस्म है? तो ऑप्शन है प्लम की या फिर आड़ू की या फिर खुमानी की या फिर सेब की। तो किसकी किस्में है सेंटा रोजा और मैरिकोजा? ये प्लम की, प्लम की किस्में हैं, ठीक है।
नेक्स्ट बात करेंगे सिरमौर ज़िले में उगाई जाने वाली किस फसल की किस्म लिंकन बोन बिला है? तो फ्रेंड्स किसकी किस्म लिंकन बोन बिला जो है किस चीज़ की फसल है? तो ऑप्शन है टमाटर, आलू, कुंठ या फिर मटर। तो फ्रेंड्स लिंकन बोन बिला जो है मटर की एक वैरायटी है। नेक्स्ट बात करेंगे सोलन गोला किस सब्जी की किस्म है? तो फ्रेंड्स सोलन गोला जो है ऑप्शन है टमाटर, आलू, मटर या शिमला मिर्च। तो सोलन गोला क्या है? तो फ्रेंड्स जो सोलन गोला है वो टमाटर की एक वैरायटी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? 1875 ईस्वी में राजा शमशेर सिंह द्वारा स्थापित नाहन ढलाई कारखाना फाउंड्री को कब राज्य सरकार ने अपने अधीन कर लिया? तो ऑप्शन है 1940 में, 1954 में, 1960 में या 1964 में। तो फ्रेंड्स नाहन ढलाई जो कारखाना है उसे राज्य सरकार ने कब अपने अंडर किया, ठीक है। तो उसे स्टेट गवर्नमेंट ने अपने अंडर कब किया, जल्दी से मुझे बताइए। थर्टी थ्री क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो 1964 में किया था फ्रेंड्स, ठीक है। ऑप्शन फोर्थ जो है राइट आंसर होगा। नेक्स्ट बात करेंगे सिरमौर जिले में किस स्थान पर 1980 ईस्वी में स्थापित सीसीआई सीमेंट फैक्ट्री है? तो फ्रेंड्स सीसीआई सीमेंट फैक्ट्री कहाँ है? तो ऑप्शन है कालाम में, राजबन में, पौंटा साहिब या फिर नाहन में। तो जल्दी से मुझे बताइए कि जो सीसीआई सीमेंट फैक्ट्री है वो कहाँ है? तो वन जो इसका ऑप्शन है आपका वो क्या होगा? राजवन में है, ठीक है। Option second is right answer. Next बात करेंगे कुंजू और चंचलो किस स्थान का विख्यात प्रेमी युगल था? मतलब लव बर्ड्स थे ये कुंजू और चंचलो, तो कहाँ के थे? तो कांगड़ा, लाहौल, शिमला या चंबा। तो जल्दी से मुझे बताइए जो कुंजू चंचलो हैं वो कहाँ के थे? तो फ्रेंड्स कुंजू चंचलो की अगर हम बात करें तो वो थे चंबा के लव बर्ड्स, ठीक है। अब बात करते हैं कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग किन्नौर जिले से गुजरता है, ठीक है। तो राष्ट्रीय राजमार्ग भी हमने कर लिए हैं, तो N H nineteen, N H five, N H twenty one या एन एच ट्वेंटी। तो कौन सा एन एच है फ्रेंड्स? राष्ट्रीय नेशनल हाईवे भी बोल सकते हैं, राष्ट्रीय राजमार्ग भी बोल सकते हैं। तो कौन सा नेशनल हाईवे है जो किन्नौर जिले से गुजरता है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर क्या होगा? N H five. Next बात करेंगे सतलुज नदी पर ज्यूरी पुल का निर्माण कब हुआ था? तो फ्रेंड्स सतलुज नदी पर ज्यूरी पुल, ठीक है, कब बना था? 1858 में, 1889 में, 1903 में या 1913 में? तो जल्दी से मुझे बताइए।
कब बना था? 1889 1889 में ये बना था, ठीक है। अब बात करते हैं कालका शिमला मार्ग का निर्माण कार्य 1840 ईस्वी में शुरू हुआ। इस मार्ग का घड़ी द्वारा किसने अन्वेषण यानी कि इन्वेंशन, ठीक है, खोज किसने की थी? घड़ी के, सॉरी घड़ी नहीं, छड़ी के द्वारा, ठीक है। तो छड़ी की हेल्प से क्या है, उन्होंने बताया था कि जो ये कालका शिमला है इसका जो सुरंग है वो कहाँ से बनेगी। तो ऑप्शन है मेजर कैनेडी, सेकंड ऑप्शन है लॉरेंस, थर्ड है बाबा कांशीराम, फोर्थ ऑप्शन है बलखू राम। तो इसका सही ऑप्शन क्या है? बलखू राम, ठीक है। तो बलखू राम जी जो थे उन्होंने क्या है, छड़ी की हेल्प से बताया था कि जो शिमला, कालका शिमला मार्ग है, रेलवे लाइन मार्ग है, वो कहाँ से निकाला जाए, उसकी एक सुरंग थी वो कहाँ से निकाली जाए। तो बलखू राम जी थे वो, याद रखना है आपको। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश के निवासी गुज्जर किसके वंशज माने जाते हैं? तो फ्रेंड्स जो गुज्जर है वो किसके वंशज थे? ऑप्शन है राजपूत, क्षत्रिय, हूण या खस। तो इसका राइट आंसर क्या है, जल्दी से मुझे बताओ। तो फ्रेंड्स हूण जो थे, हूण के वंशज माने जाते हैं गुज्जर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1989 ईस्वी में प्रथम पहाड़ी गांधी बाबा कांशीराम पुरस्कार किसे मिला था? तो फ्रेंड्स फर्स्ट बोल रहे हैं, फर्स्ट पहाड़ी गांधी बाबा कांशीराम किसे मिला था? ऑप्शन है श्री केशव राम को, श्री जयदेव किरण को, श्री श्याम चौधरी या श्याम पाल को। तो ख जो है सेकंड ऑप्शन राइट है, श्री जयदेव किरण को पहली बार पहाड़ी गांधी बाबा कांशीराम पुरस्कार दिया गया था 1989 में। नेक्स्ट है, मोहना किस जिले का प्रसिद्ध प्रसिद्ध लोकगीत है? तो फ्रेंड्स मोहना जो है कहाँ का लोकगीत है फेमस? तो सिरमौर का है, बिलासपुर का है, चंबा का है या मंडी का? तो फ्रेंड्स जो मोहना है वो कहाँ का है, जल्दी से मुझे बताओ। बिलासपुर का है, ठीक है, Bilaspur is right answer. Next, Rewalsar किसका जन्म स्थान है? तो फ्रेंड्स रिवालसर में किसका जन्म हुआ था? तो ऑप्शन है गुरु गोविंद सिंह, पद्म संभव, देवी हिडिंबा या ऋषि वशिष्ठ। तो जल्दी से मुझे बताओ कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो किसका है? पद्म संभव, ठीक है। तो पद्म संभव का जन्म हुआ था रिवालसर में। नेक्स्ट है, चंबा का लक्ष्मी नारायण मंदिर कितने मंदिरों का समूह है? तो फ्रेंड चंबा में जो लक्ष्मी नारायण मंदिर है वहाँ पर कितने मंदिरों का समूह है? तो ऑप्शन है तीन, पाँच, चार या छः। तो फ्रेंड्स चंबा का जो लक्ष्मी नारायण मंदिर है वहाँ पर कितने मंदिरों का समूह है? तो छः मंदिरों का समूह है। Option fourth is right. Next बात करेंगे महल मोरिया, जहाँ 1805 में संसार चंद और गोरखा कमांडर अमर सिंह थापा के मध्य लड़ाई हुई थी, किस जिले में स्थित है? तो फ्रेंड्स महल मोरिया कहाँ स्थित है इन शॉर्ट, ठीक है। तो ऑप्शन है मंडी, हमीरपुर, चंबा या बिलासपुर। तो जल्दी से मुझे बताओ कि महल मोरिया कहाँ है।
तो महल मोरिया कहाँ है? हमीरपुर में है। ऑप्शन ख जो है सही जवाब होगा। नेक्स्ट बात करेंगे 1820 ईस्वी में सुकेत आने वाले प्रथम यूरोपीय कौन थे? तो फ्रेंड्स 1820 में यूरोपीय, ठीक है, फर्स्ट यूरोपियन जो सुकेत आए थे तो कौन थे? हचिसन थे, ठीक है, विलियम मूरक्राफ्ट थे, मयो थे या कर्जन थे? तो जल्दी से मुझे बताओ कि 1820 में कौन यूरोपियन सुकेत आए थे? तो कौन थे? विलियम मूरक्राफ्ट। सेकंड ऑप्शन सही जवाब है, ठीक है, विलियम मूरक्राफ्ट 1820 में सुकेत आने वाले पहले यूरोपियन थे। नेक्स्ट है लॉर्ड एल्गिन द्वितीय किस वर्ष मंडी आए थे? तो ऑप्शन है 1899 में आए थे, 1836 में, 1882 में या 1887 में। तो लॉर्ड एल्गिन द्वितीय कब आए थे मंडी, जल्दी से मुझे बताओ। तो कब आए थे? 1899 में आए थे। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सी झील मंडी जिले में नहीं है? तो फ्रेंड्स मंडी जिले में बहुत सी झीलें हैं, तो आपने इनमें से बताना है कि कौन सी मंडी जिले में नहीं है। तो फर्स्ट है पराशर, सेकंड है रिवालसर, कुमारवाहा है थर्ड ऑप्शन, फोर्थ है चंद्रनाहन। तो फ्रेंड्स चौथी ऑप्शन चंद्रनाहन कहाँ है? शिमला में है, तो चंद्रनाहन जो है मंडी में नहीं है। नेक्स्ट है पांगी उपमंडल का मुख्यालय कहाँ है? तो पांगी का, ठीक है, पांगी का है, ये आपने मुझे बताना है ऑप्शन में कि इसका उपमंडल केलोंग, किलाड़, पांगी या फिर भरमौर। तो 48 क्वेश्चन का जो राइट आंसर है क्या होगा? तो फ्रेंड जो पांगी उपमंडल है उसका किलाड़, ठीक है, किलाड़ जो है राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड। नेक्स्ट बात करेंगे नैना देवी की पहाड़ियों पर किस, नैना देवी की पहाड़ी किस जिले में स्थित है? तो नैना देवी बहुत ही फेमस टेम्पल है, कहाँ का है? तो ऑप्शन है ऊना, हमीरपुर, कांगड़ा या बिलासपुर। तो ये तो सभी को पता होगा कि नैना देवी कहाँ की पहाड़ियाँ हैं, बिलासपुर की, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे भारत की आज़ादी के समय बिलासपुर का अंतिम शासक कौन था? तो फ्रेंड्स बिलासपुर का अंतिम शासक कौन था? मेघचंद, आनंदचंद, दीपचंद या संसारचंद? तो देखिए ये हमारी हाफ सेंचुरी कंप्लीट हो गई है, तो इसी के साथ आनंद भी हमें बहुत आ गया है। तो कौन थे? आनंद चंद थे बिलासपुर के अंतिम राजा, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित राज्य का दर्जा कब प्राप्त हुआ? तो फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित का दर्जा कब मिला था? तो ऑप्शन है 19 जनवरी 1954 को, 5 दिसंबर 1955 को, 1 नवंबर 1956 को, 1 फरवरी 1957 को। तो कौन सा आपका सही जवाब होगा जल्दी से मुझे बताओ। तो ऑप्शन थर्ड 1 नवंबर 1956 को जो है हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित यानी कि यूनियन टेरिटरी बना दिया था, ठीक है।
अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। किन्नर कैलाश जो कि 6500 मीटर नामक पर्वतीय शिखर है, किस जिले में है? ठीक है, तो अब इस समय क्या बात पता चली, जो किन्नर कैलाश है उसकी ऊंचाई कितनी है? 6500 मीटर है। अब कहाँ पर है ये? किन्नौर में है, लाहौल स्पीति में है, कुल्लू में है कि चंबा में है? तो जल्दी से मुझे बताओ कि किन्नर कैलाश कहाँ पर है। तो कहाँ पर है? किन्नौर में है। ठीक है, अब बात करते हैं हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील कौन सी है? तो friends natural lake of Himachal Pradesh तो कौन सी है? ऑप्शन है पराशर, कमरूनाग, नाको या रेणुका। तो 53 का राइट आंसर क्या होगा? रेणुका झील है हमारी सबसे बड़ी natural lake of Himachal Pradesh. Next बात करेंगे हिमाचल प्रदेश में सुकेत संग्रहालय कब हुआ, सुकेत सत्याग्रह, सॉरी सुकेत सत्याग्रह कब हुआ था? ठीक है, तो कब हुआ था? ऑप्शन है 16 जनवरी 1947, 26 जून 1947, 5 अप्रैल 1949 या 18 फरवरी 1948। तो कब हुआ था सुकेत सत्याग्रह? जल्दी से मुझे बताइए। तो होपफुली आपने अपने नोटबुक में नोट कर लिया होगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन फोर्थ, 18 फरवरी 1948 को सुकेत सत्याग्रह हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे हिमाचल प्रदेश के किस जिले में नमक की ऐसी खानें हैं जो भारत के अन्य किसी भाग में नहीं है। देखो फ्रेंड्स ध्यान से पढ़ो कि हिमाचल प्रदेश में ही नमक की ऐसी खान है जो भारत में कहीं भी और नहीं पाई जाती है। तो ऑप्शन है चंबा, सोलन, मंडी या बिलासपुर। तो देखो कहाँ है? मंडी में। मंडी में भी कहाँ? गुम्मा और दरंग में है नमक की खानें। नेक्स्ट है कर्नल शेरजंग राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में स्थित है? तो फ्रेंड्स कर्नल शेरजंग राष्ट्रीय उद्यान जो है कहाँ पर है? ऑप्शन है चंबा, सोलन, सिरमौर या बिलासपुर। तो फ्रेंड्स कर्नल शेरजंग जल्दी से बताओ, अपनी नोटबुक में लिख लो कि सही जवाब क्या होगा। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? सिरमौर। ठीक है, तो कर्नल शेरजंग राष्ट्रीय उद्यान है सिरमौर में। तो फ्रेंड्स इसी के साथ जो है आज की M C Q, M C Q series जो है उसको मैं यहीं पर एंड करती हूँ। होपफुली फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, वैल्यूएबल लगी है, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए। तब तक के लिए पढ़ते रहें, अगली वीडियो में मिलते हैं and all the best for your next exams.